दोस्तों तो स्वागत है आपकी अपने यूटुब चैनल इसके mathematics and reasoning group में तो हमने पिछली वीडियो में आप लोगों से बात की थी नाउन की deflation और नाउन की types के बारे में तो वो कौन-कौन से types हैं? तो common noun, proper noun, collective noun तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नाम की one types के बारे में तो कौन से हैं? तो abstract noun तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो कर दीजीगा like और चानल को कर दीजीगा subscribe तो चलें बिना किसी देड़ी के वीडियो को start करेंगे तो आई अब देख लेते हैं abstract noun तो abstract noun को हिंडि में बाते हैं भाव आजक संघ्या तो आँए अब हम देखते हैं abstract noun की definition क्या होती है तो वो होती है A strict noun is a name of emotions, idea, quality which we cannot see or touch तो abstract noun की definition ने तो बता दी अब आई ये हिंदी में भी जाल लेते हैं तो वो होती है जो गुंड, सत्य, दसाय, किसी भाव का बोथ कराते हैं उन्हें abstract भाव वाचक संग्या कहते हैं तो अब example भी देख रहते हैं तो example में आजाएगा sorrow, यानि कि दुख, अब अगर जिसको दुख हो रहा है वही नहीं से महसूस कर सकता है आप देखते हैं jealousy, यानि कि मुझे तुमसे jealousy है तो शिर्फ हम इसे feel कर सकते हैं, ना तो देख पाएंगे और ना ही सुथ बाएं नाम के last में ये support आते हैं जैसे home skin पे आप देख सकते हैं नेस, उद, डाम, मेंट, सीब तो ये सब हमारा हो जाएगा अब strict डाम, जैसे cleaverness, freedom, kingdom, movement, relationship तो देखे, last में ये support आ रहा है तो ये हमारा हो जाएगा अब strict डाम में kingdom तो ये हमारा हो जाएगा singular और singular आप में इसको फुलर बनातों जैसे kingdom तो ये हमारा हो जाएगा common noun मतलग कि किसी भी extraid noun की singular को अगरा पूलर बना देता है तो वह हमारा हो जाएगा common noun तो उम्मिद करती हैं दोस्तों कि आपको अब स्टेक्ट नाउन की डिफिनिशन समझ में आद ही होगी कि अब स्टेक्ट नाउन क्या होता है तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो कर दिजिए लाइक और चैनल को कर दिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करे आपके पहुंचती रहे तो मिलते हैं अबले वीडियो में तर तर के लिए टेक्ट बाइब बाइब